Hello friends, welcome back to our channel. और आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपना कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग, जिसमें हमने कुछ सीरीज एक स्टार्ट किया हुआ था कि भाई हमारे पास जो अनसर्टिफाइड वर्क है उसको किस किस सिचुएशन में कैसे कैसे कैलकुलेट करना है। तो आज हम इस पर एक और न्यूमेरिकल आपके लिए लेकर आ रहे हैं जिसमें एक डिफरेंट तरीके से हम कैलकुलेट करेंगे कॉस्ट ऑफ अनसर्टिफाइड वर्क। इस वाले क्वेश्चन में हम दो सालों का कॉन्ट्रैक्ट लेकर आ रहे हैं जिसमें एक साल का पहले ही बनाया जा चुका है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इस न्यूमेरिकल को कि क्या कह रहा है इस क्वेश्चन के अंदर। देखिए, इस क्वेश्चन में हमसे कह रहा है the following figure are disclose by the book of the contractor for the year ending thirty first December two thousand nineteen, और हमें दिया हुआ है work in progress on thirty first of December two thousand eighteen, यानी कि पहले से ही इकतीस दिसंबर दो हज़ार अठारह तक हम एक लाख सत्तर हजार रुपए का काम कर चुके हैं, जिसमें हमें एक लाख दस हजार रुपए कॉन्ट्रैक्टी से मिल भी चुके हैं। अब ध्यान से रखना कि एक लाख सत्तर हजार रुपए का काम हम पिछले साल ही कर चुके हैं और एक लाख दस हजार रुपए उसमें से हमें मिल चुके हैं। तो नेट हमारे पास जो हमारी असेट्स है वो साठ हजार रुपए की है। अब ट्रांजैक्शन ड्यूरिंग द ईयर, अगर मैं इस, इस साल इस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करता हूं, इस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने की तरफ आता हूं, तो इस साल के लिए सबसे पहले मुझे लिखना होगा डब्ल्यू आई पी कि मैंने कितना काम पूरा किया। तो एक लाख सत्तर हजार रुपए का है मेरा डब्ल्यू आई पी। कितना है? एक लाख सत्तर हजार रुपए का है मेरा डब्ल्यू आई पी। और जो मुझे कॉन्ट्रैक्टी से पैसा मिला है वो कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट में आएगा एक लाख दस हजार रुपए। देख सकते हैं कॉन्ट्रैक्टी का मैंने अकाउंट बनाया है जिसमें एक लाख दस हजार रुपए मेरे पास पहले से ही कॉन्ट्रैक्टी ने दिए हुए हैं। इसी तरह से डब्ल्यू आई पी में मैं एक लाख सत्तर हजार रुपए का काम पहले साल से ही कर कर आया हूं। अब वो मुझसे कहता है इस साल मैंने क्या क्या खर्चा किया। इस साल हमारे कॉन्ट्रैक्ट यानी कि मर्चेंट से डायरेक्टली बारह हजार रुपए का तो एक मटेरियल खरीदा, फिर इक्कीस हजार रुपए का हमारे पास स्टोर से मटेरियल आया, सत्रह हजार रुपए की वेजेस लगी। कंटिन्यू देखते हैं क्वेश्चन को। उसके बाद वर्किंग एक्सपेंसेस थ्री थाउजेंड के वर्किंग एक्सपेंसेस इसमें और लगे इस साल में। एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस वैसे तो हमारे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के लगे हैं, लेकिन वो हमसे कह रहा है out of which five hundred are chargeable to general profit and loss account. जो बाकी के जो पैसे हैं पाँच सौ रुपये वो जर्नल पीएल में जाएंगे, यानी कॉन्ट्रैक्ट में पाँच सौ रुपये कम जाएंगे, यानी कि केवल दो हजार रुपये जाएंगे। ठीक है, कंटिन्यू कर रहे हैं। इसके अलावा पांच हजार रुपये का हमने इसमें प्लांट लगा दिया है। मटेरियल जो हमारे पास हमने डायरेक्टली वापस कर दिया मर्चेंट को, जिससे हमने खरीदा था बारह हजार रुपये का, नौ सौ रुपये का वापस कर दिया, वापस कर दिया तो कम हो गया। इसके अलावा हमने ग्यारह सौ रुपये का माल स्टोर्स को भी वापस कर दिया है, आप कंटिन्यू देख सकते हैं।
नौ सौ रुपये का एक वापस किया, ग्यारह सौ रुपये का स्टोर को वापस कर दिया है। कंटिन्यू करते हुए क्वेश्चन को वो कह रहे हैं पैंतालीस हजार रुपए के कॉन्ट्रैक्ट में फिनिश्ड भी कर चुका हूं, क्योंकि बहुत सारा काम है मेरे पास। इसमें से जो सारे काम में से पैंतालीस हजार रुपए का काम मैं कंप्लीट कर चुका हूं कॉन्ट्रैक्टी के लिए, तो पैंतालीस हजार रुपए सीधे सीधे कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट में। नेक्स्ट उसके बाद हमारे पास है क्वेश्चन में वर्क सर्टिफाइड, तीस हजार रुपए का काम सर्टिफाइड हो चुका है, तीस हजार रुपए का काम सर्टिफाइड हो चुका है। यहाँ आप देखिए मटेरियल ये ये भी डाल चुका हूँ, ये भी डाल चुका हूँ, ये भी डाल चुके हैं हम, ये भी डाल चुके हैं। तो इधर केवल एक ही टर्म बची हुई है और उधर भी केवल एक ही टर्म बची हुई है। आगे क्वेश्चन में कंटिन्यू करता हूं, वो मुझसे कहता है profit taken upon contract, certified work भी दिया हुआ है और ये भी दिया हुआ है कि प्रॉफिट कितना हुआ। तो यदि प्रॉफिट मुझे पता है कि प्रॉफिट ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का है तो मैं इसका टोटल कैलकुलेट कर सकता हूं टू फिफ्टी थ्री थाउजेंड और इसका डिफरेंस करता हूं तो ये बैठता है दो लाख छह हजार रुपये, जिसमें तीस हजार रुपये सर्टिफाइड और बाकी एक लाख छिहत्तर हजार यानी वन सेवेंटी फाइव सिक्स, ये हमारे पास आ गई बैलेंसिंग फिगर। ठीक है, तो क्या आ गया अनसर्टिफाइड। क्या चीज गायब थी इसमें? अनसर्टिफाइड। यानी अनसर्टिफाइड को किस तरीके से हम कैलकुलेट करें। एक तो ये था भाई अगर मैं इधर का प्रॉफिट देगा तो इधर एक ही चीज गायब है, अनसर्टिफाइड हम निकाल सकते हैं, कुछ भी वैल्यू निकाली जा सकती है इस तरीके से डिफरेंस करके। दूसरा इस क्वेश्चन में जो खास बात थी कि ये क्वेश्चन पिछले साल से चलता हुआ आ रहा है, इसलिए जब भी क्वेश्चन एक साल से ज्यादा का है तो नेक्स्ट ईयर में जब आप अकाउंट बनाते हैं तो सबसे पहले डब्ल्यू I P का आपको बैलेंस लिखना होता है, ये आपको ध्यान में रखना है क्वेश्चन के अंदर। और हमसे क्या कह रहा है, prepare contract account, contract account, और बताइए बैलेंस शीट में ये कैसे जाएगा। आओ तो स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये सारे मटेरियल के ये सारे पॉइंट्स मैंने डाले, डिफरेंस करके हमने अनसर्टिफाइड वर्क भी निकाल लिया। अब हम बनाते हैं कॉन्ट्रैक्ट का अकाउंट, जिसमें ऑलरेडी एक लाख दस हजार रुपए, एक लाख दस हजार रुपए कॉन्ट्रैक्टी के अकाउंट में पहले से ही हैं, क्योंकि उसने ये पैसे हमें एडवांस दे रखे थे और अस्सी हजार रुपए उसने हमें और दे दिए, यानी टोटल मिलाकर एक लाख नब्बे हजार रुपए कॉन्ट्रैक्टी से हमारे पास आए हैं, जिसमें से हमने उसका पैंतालीस हजार रुपए के कॉन्ट्रैक्ट पूरे कर दिए। तो कॉन्ट्रैक्टी का जो हम पर हमारे पास पैसा है वो है एक लाख पैंतालीस हजार रुपए। ऐसा नहीं है, वैसे तो हमने उसका काम भी पूरा कर दिया है, लेकिन हम जब तक उस काम के पैसे नहीं मानेंगे जब तक वो कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं हो जाता, ठीक है। इसलिए कॉन्ट्रैक्टी को हमने क्रेडिट ही किया है, डेबिट नहीं किया है। डेबिट केवल उतने ही चीज के लिए किया है जितना कॉन्ट्रैक्ट हमने पूरा कर दिया। तो टोटल हमें एक लाख नब्बे हजार रुपये मिले, काम हमने इससे ज्यादा का कर दिया है उसको, लेकिन एक लाख नब्बे हजार में से जो फाइनल कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो पैंतालीस हजार का है, इसलिए एक लाख पैंतालीस हजार रुपये कॉन्ट्रैक्टी के हमारे पास एडवांस है। अब हमने टोटल कितना काम कर चुके हैं, हम टोटल दो लाख छह हजार रुपए का काम कर चुके हैं। यदि हम बैलेंस शीट की बात करें दो लाख छह हजार रुपये मेरी असेट्स है, इतना मैंने काम कर दिया, लेकिन कहीं ना कहीं आप एक लाख पैंतालीस हजार रुपये एडवांस भी तो ले चुके हैं, तो आपके पास असेट्स के नाम पर केवल इकसठ हजार रुपये है। और ये केवल डब्ल्यू I P show किया है मैंने, क्या शो किया है? W I P. इसके अलावा मटेरियल्स हो सकते हैं, फिलहाल इस क्वेश्चन में ऐसा नहीं है क्योंकि रिटर्न किया है स्टोर्स को, तो स्टोर्स ही बस दिखा सकता हूं कि ग्यारह सौ रुपए के स्टोर्स हैं जो हमारे पास बचे पड़े होंगे, ठीक है ना। पूरी बैलेंस शीट नहीं बनाई जा सकती, पूरी बैलेंस शीट केवल तभी बनाई जा सकती है जब क्वेश्चन में ट्रायल बैलेंस दिया हो। ट्रायल बैलेंस देता है तो यानी कि हमें डेबिट और क्रेडिट साइड दोनों क्लियर है, तो जितनी चीजें मुझे यहां डालनी है बची उठाकर हमारी बैलेंस शीट में आ जाती हैं, तो बैलेंस शीट का हम टोटल मिला सकते हैं। लेकिन जनरली इन सभी क्वेश्चन में कभी भी आप बैलेंस शीट का टोटल मिलाने की कोशिश बिल्कुल मत करना। आपको ये समझना है कि किस तरीके से क्वेश्चन की स्टार्टिंग करनी है, किस तरीके से एंड करना है। तो अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए एक जो हमारे पास अनसर्टिफाइड वर्क का है एक न्यूमेरिकल और लेकर आऊंगा एक नए तरीके से कि किस तरीके से अनसर्टिफाइड वर्क के क्वेश्चन को सॉल्व करना है और आपका पूरा का पूरा जो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट का जो चैप्टर है ये पूरी तरह आपकी समझ में आ जाए और किसी भी लेवल पर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन प्रेस करना तो आप बिल्कुल ही ना भूलें, क्योंकि इसके थ्रू आपको मेरी जो नई वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहेगा। Thank you, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।